दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को ये Rechargeable Torch को रिपेयर करके दिखाऊंगा। आप लोग देख सकते हैं ये टॉर्च गिर के यहाँ पर आगे का हिस्सा टूट गया है और ये दोनों तार ये लाइट का है। इस दोनों तार को इस लाइट में पॉजिटिव निगेटिव के साथ कनेक्शन करना होगा। और इस टॉर्च में पीछे में देख सकते हैं यहाँ पर चार्जिंग के लिए एक प्लग लगा रहते हैं इस टॉर्च को चार्ज करने के लिए। अभी मैं दूसरा टॉर्च को दिखा देते हूँ। आप लोग देख सकते हैं इस टॉर्च में भी ये प्लग लगा रहते हैं यहाँ पर चार्जिंग करने के लिए। तो इस टॉर्च में भी यहाँ पर सेम प्लग लगा रहता था, लेकिन ये टॉर्च गिर के ये प्लग टूट गया है और बाहर निकल गया है ये प्लग पूरा। तो इस प्लग को रिपेयर करने के लिए मैं और एक नया आइडिया यूज़ करूँगा। तो देख सकते हैं आप लोग ये प्लग टूट गया है, तो इसको रिपेयर करके दिखाऊंगा आप लोगों को मैं। आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथ में यह केबल तार देख सकते हैं। ये केबल तार को यहाँ पर आप लोग लगा सकते हो इस टॉर्च में यहाँ पर ऐसे डायरेक्ट अंदर में कनेक्शन करके। तो ये केबल तार इस टॉर्च में यहाँ पर ऐसे कनेक्शन करने से अब ये कभी ख़राब नहीं होगा। ये केबल तार आप लोग यहाँ पर फ्लेक्सिबल तार के साथ एक दूसरा प्लग भी लगा सकते हो। तो मैं ये केबल तार को यूज़ करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं इस बोर्ड में आप लोग इस टॉर्च को डायरेक्ट ऐसे चार्ज कर सकते हो यहाँ पर इस केबल तार को लगा के। तो इस टॉर्च में इस केबल तार को अंदर में कनेक्शन करना होगा। और इस टॉर्च में जो यहाँ पर एक चार्जिंग कनेक्टर लगा रहते हैं पहले में यहाँ पर इस टॉर्च के जैसा, ये प्लग बहुत हल्का क्वालिटी का है तो ये कभी-कभी टूट जाता है। तो इसीलिए मैं इस आइडिया को यूज़ करूँगा क्योंकि ये प्लग हल्का होने के कारण ये आसानी से टूट जाता है। तो अब मैं ये दूसरा आइडिया को यूज़ करूँगा, अब ये टॉर्च कभी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो तार का प्लग देख रहे हो, ये कनेक्टर, ये कनेक्टर का यहाँ पर दो लेग लगा रहते हैं अंदर में, देख सकते हैं आप लोग पॉजिटिव निगेटिव। ये दोनों लेग भी यहाँ से हिल गया है, तो इसको भी सोल्डर करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर दोनों स्क्रू को खोल लेते हैं। आप लोग ये इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो। यहाँ से मैंने दोनों स्क्रू को खोल लिया हो और आगे की तरफ ये रिंग को भी खोलना होगा प्लास्टिक की, और यहाँ से ऊपर की ढक्कन को हटा देना है आप लोगों को। आप लोग देख सकते हैं अंदर का सारा कंपोनेंट्स बाहर निकल गया है। ये फोर वोल्टेज का बैटरी देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये लेड एसिड का बैटरी है। और ये दूसरा सर्किट देख सकते हैं आप लोग, इस सर्किट के किनारे में देख सकते हैं ये चार्जिंग कनेक्टर यहाँ पर लगा रहते हैं और ये कनेक्टर पूरा यहाँ से लूज हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं ये जो दोनों देख रहे हो ये दोनों लेग, इसके ऊपर फिर से एक बार सोल्डर करना होगा तो ये आसानी से रिपेयर हो जाएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस Charging Plug को रिपेयर करके दिखाऊंगा जो पीछे की तरफ लगा रहते हैं। तो चार्जिंग प्रॉब्लम को आप लोगों को पहले रिपेयर करके दिखा देते हैं। इस टॉर्च के पीछे की तरफ यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये Charging Plug लगा रहते हैं ऐसे इस टॉर्च के जैसा, ये सेम प्लग ऐसे यहाँ पर ऐसे लगा रहते हैं। तो इसको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले ये जो तार देख रहे हो ये केबल तार, इस केबल तार की ये दोनों फ्रेश न्यूट्रल तार को इस तार के साथ कनेक्शन करना होगा। ये जो दो तार देख रहे हो आप लोग, इस दोनों तार को सबसे पहले यहाँ से खोल लेते हैं, सोल्डर करके यहाँ से खोलना होगा ये दोनों तार को यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले सोल्डर करूँगा और उसके बाद ये केबल तार की दोनों तार को इस दोनों तार के साथ कनेक्शन करना होगा। तो यहाँ से मैंने ये दोनों तार को खोल लिया हूँ। अब मैं ये दोनों तार के साथ ये दोनों तार को यहाँ पर कनेक्शन करूँगा।
तो यहाँ पर कनेक्शन करने से पहले इस तार को यहाँ पर ऐसे लगाना होगा, इस तार को यहाँ पर लगाना होगा। लगाने से पहले इस तार के ऊपर में और एक बांध देना होगा ऐसे। ये बांध देने से ये तार यहाँ पर फंसा रहेगा अंदर में, ये तार खींचने पर भी बाहर नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर मैंने एक बांध दिया हुआ, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद इस तार को यहाँ पर ऐसे लगा रहते हैं। अभी आप लोग देख सकते हैं ये तार अभी कभी बाहर नहीं निकलेगा अंदर से। तो ये यहाँ पर खींचने पर भी ये तार बाहर नहीं निकलेगा और आप लोग इस टॉर्च को ऐसे डायरेक्ट बोर्ड में चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पर ये दोनों तार देख सकते हो आप लोग। ये दोनों तार को यहाँ पर कनेक्शन करने से पहले इस ये दोनों तार के ऊपर में यहाँ पर ऐसे कवर को लगा दिया मैंने, फाइबर ग्लास कवर को। तो यहाँ पर आप लोग ब्लैक टेप भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर दोनों तार को ऐसे कनेक्शन कर देना है आप लोगों को एक साथ। तो आप लोग देख सकते हैं ये दोनों तार को इस दोनों तार के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ मैंने। और उसके बाद इसके ऊपर मैं आप सोल्डर करूँगा ऐसे रंग की मदद से। तो यहाँ पर दोनों तार के ऊपर मैं सोल्डर कर दिया हूँ। तो और उसके बाद ये जो कवर को लगाया था मैंने इस तार के ऊपर में यहाँ पर ऐसे लगा देना है आप लोगों को ऐसे। तो आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद इस तार को यहाँ पर ऐसे फिट करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये तार अभी कभी बाहर नहीं निकलेगा खींचने पर भी। और यहाँ पर इस तार को यहाँ पर ऐसे फिट कर देते हैं किनारे में। और यहाँ पर ये जो देख रहे हो आप लोग, इस कनेक्टर को यहाँ पर फिर से सोल्डर करना होगा इसके ऊपर में। तो यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं पहले, क्योंकि ये हिल रहा है इसका दोनों लेग। तो यहाँ पर इसके ऊपर में दोनों लेग के ऊपर सोल्डर कर दिया हूँ मैंने। और उसके बाद ये जो काले और रेड वाला तार है, इस दोनों तार को लाइट के साथ कनेक्शन करना होगा। पहले इस सर्किट को यहाँ पर फिट कर लेते हैं ऐसे। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस लाइट में भी यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव लिखा है। ये वाला देख सकते हैं, ये पॉजिटिव और ये दूसरा निगेटिव है। पॉजिटिव में रेड तार को ज्वाइन करना होगा और काले तार को निगेटिव के साथ ज्वाइन करना होगा। सबसे पहले इस टॉर्च को फिट कर लेते हैं। यहाँ पर सर्किट को मैंने फिट कर दिया हूँ। और उसके बाद ऊपर में ढक्कन को फिट करना होगा और उसके बाद लाइट की दोनों तार को कनेक्शन करूँगा मैं। तो यहाँ पर मैंने ढक्कन को लगा दिया हूँ और यहाँ पर स्क्रू को भी टाइट कर देते हैं। तो आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना और हमारे चैनल को Subscribe भी कर सकते हो आप लोग। तो यहाँ पर दोनों स्क्रू को टाइट कर दिया हूँ और ये रिंग को यहाँ पर लगा देते हैं। और उसके बाद ये जो दो बसे हुए तार है, इस दोनों तार को लाइट के साथ कनेक्शन करना होगा। ये काले वाला निगेटिव तार है और ये रेड वाला पॉजिटिव तार है। तो इस तार के ऊपर में यहाँ पर सोल्डर करना होगा ऐसे रंग की मदद से। तो आप लोग देख सकते हैं दोनों तार को सोल्डर करने के बाद ये जो रेड वाला तार है, इस रेड वाले तार को यहाँ पर लाइट में यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव लिखा रहते हैं। पॉजिटिव वाला यहाँ पर प्लस का सिंबल लगा रहते हैं और निगेटिव में माइनस का सिंबल लगा रहते हैं। तो ये दोनों तार को यहाँ पर ऐसे कनेक्शन कर देना है आप लोगों को पॉजिटिव निगेटिव के साथ।
तो ये दोनों तार कनेक्शन हो गया है, तो आप लोग देख सकते हैं। अब मैं आप लोगों को इस Torch को चेक करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पर ये पॉजिटिव में रेड वाले तार को और निगेटिव में ये काले वाले तार को ज्वाइन कर दिया हूँ मैंने। और उसके बाद यहाँ पर इसको लगा देना है ऐसे। यहाँ पर मैं ग्लू यूज़ करूँगा बाद में। सबसे पहले आप लोगों को चेक करके दिखा देते हैं इस Torch को चार्ज करके। तो आप लोग देख सकते हैं इस Torch को आप लोग ऐसे डायरेक्ट चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर रेड लाइट जलेगा, आप लोग देख सकते हैं ये इंडिकेटर लाइट जल गया है। तो ये Torch को आप लोगों को मैंने पूरा चेक करके दिखा दिया हूँ रिपेयर करके। अब ये खींचने पर भी बाहर नहीं निकलेगा ये केबल तार, क्योंकि इसके अंदर मैंने और एक बांध दे दिया हूँ। और ये Torch भी पावर ऑन हो गया है, इसका आगे का लाइट जल जला के मैंने दिखा दिया आप लोगों को। तो आप लोगों को मैंने इस Torch को पूरा चेक करके दिखा दिया हो। अगर आप लोगों का ये चार्जिंग कनेक्टर टूटा हुआ है तो, तो आप लोग इस आइडिया को यूज़ करके इस Torch को आसानी से रिपेयर कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ Subscribe कर लेना।